नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं class seven math question paper. देखिए, पहला क्वेश्चन, वह संख्या जो न तो धन पूर्णांक है और न ही ऋण पूर्णांक है, क्या कहलाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे जीरो, ख नंबर आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, समीकरण इतना को हल करने पर x का मान क्या आएगा आपको बताना है। तीन से गुणा कर दीजिएगा तो तीन एक्स प्लस तीन हो जाएगा और माइनस दो एक्स और माइनस दो बराबर दस हो जाएगा। तो ये हो जाएगा एक्स और ये हो जाएगा एक, तो उधर चला जाएगा आपका तो एक बचेगा इसमें से, तीन में से दो तो एक, एक उधर जाके आपका माइनस हो जाएगा तो नौ, यानी कि यहाँ पर x का जो आपका वैल्यू आएगा आपका नौ आ जाएगा, तो आंसर हो जाएगा आपका ख नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा है, निम्न में से किस संक्रिया में क्रम विनिमय में का गुण नहीं होता है, ये बताना है। तो आपका आंसर हो जाएगा इसमें घटाव में, यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका ख नंबर। ठीक है, चार नंबर क्वेश्चन देखिए, बत्तीस का घातांकीय रूप कौन है? तो दो के पावर हम पाँच जो लिखे हैं यहाँ पे ग नंबर आंसर, तो दो के पावर पाँच यानी दो को पाँच बार लिखे गुणा करेंगे तो क्या आएगा, बत्तीस आएगा, तो आंसर हो जाएगा आपका ग नंबर। दो नंबर क्वेश्चन देखिए, स्तंभ अ से स्तंभ ब में सही मिलान करना है। तो देखिए कैसे मिलान करेंगे, क्रयमूल से बड़ा होता है विक्रय मूल, क्या तो उसे हम क्या कहते हैं, क्रयमूल से बड़ा हो विक्रय मूल तो हम उसे लाभ कहते हैं। यहाँ पे आंसर मिला देंगे इसको घ में। अशांत आवर्ती परिमेय संख्या इसमें से कौन है? अशांत, तो अशांत ये है दो बटा ग्यारह, क्योंकि ग्यारह से भाग देंगे तो नहीं लगेगा इसमें, और आपको कटेगा ही नहीं, मतलब नहीं कटेगा। या ऐसे भी जानिए कि नीचे दो पाँच होता है और खाली दो दो हो खाली पाँच तो शांत होता है, नहीं तो अशांत। और शांत कौन है, तब ये है आपका विक्रय मूल से क्रय मूल बड़ा है, तो यहाँ पर आपका जो है ख नंबर आंसर हो जाएगा। देखिए तीन नंबर क्वेश्चन, तीसरा का पहला है, संख्या रेखा पर बाईं ओर की संख्या दाईं ओर की संख्या में से क्या होती है, बड़ी या छोटी होती है? तो छोटी होती है। एक बटा सौ का, एक बटा सौ का अर्थ है सौवें हिस्से के ओर, मतलब सौवें हिस्से की ओर जो है सौ हिस्सा है, ठीक है, के ओर सौ हिस्से हैं। अब यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, एक समबाहु त्रिभुज के प्रत्येक कोण की माप क्या होता है? एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक कोण का माप जो होता है समबाहु साठ डिग्री, क्योंकि तीनों कोणों को मिला के एक सौ अस्सी डिग्री। प्रच्छेदों के उच्चतम एवं न्यूनतम मानों के अंतर को हम क्या कहते हैं, परिसर कहते हैं। उच्चतम में से न्यूनतम को घटाते हैं तो परिसर आता है। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, ठीक है, एक कोण तथा उसके पूरक की माप समान हो तो कोण, कोण की माप बताएं, कोण की माप बताएं तो पैंतालीस डिग्री।
दो संख्या का माध्य बीस है तो प्रत्येक संख्या में से दो घटाने पर नया माध्य क्या होगा? तो नया माध्य आपका हो जाएगा दो घटाने पे आपका अठारह। X square plus Y square प्राप्त करने के लिए इतना में क्या जोड़ा जाए कि मतलब प्राप्त होगा? तो एक्स स्क्वायर चाहिए या प्लस वाई स्क्वायर चाहिए, तो हम इसमें जोड़ देंगे यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर और प्लस तीन, तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर घट जाएगा और तीन से तीन कट जाएगा, तो माइनस एक्स स्क्वायर प्लस तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस पूर्णांक में माइनस एक का गुणा करने पर गुणनफल इतना होगा? किस पूर्णांक में? तो पचास में। पचास में जब हम गुणा कर देंगे, पचास से इसमें गुणा करेंगे तो आ जाएगा माइनस पचास। दशमलव संख्या इतना को प्रसारित रूप लिखिए और दो का स्थानीय मान बताना है। तो देखिए इसको कैसे बनाना है आपको, इसको क्या करना है, लिखना है आपको चार गुणे तीन और प्लस लिखेंगे एक बटा दस और प्लस दो गुणे एक बटा सौ, ठीक है। फिर आपको लिखना होगा प्लस यहाँ पर और एक गुणे एक बटा एक हज़ार, ठीक है। फिर इसका आप सोल्यूशन करेंगे तो आएगा जीरो पॉइंट जीरो टू। अब देखिए एक आयत का क्षेत्रफल एक वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है, तो आयत का क्षेत्रफल इतना है तो वर्ग की भुजा ज्ञात करें, तो वर्ग की भुजा बराबर तो अंदर रूट क्षेत्रफल हो जाएगा ना, अंदर रूट क्षेत्रफल, तो भुजा बराबर हो जाएगा अंदर रूट क्षेत्रफल, तो अंदर रूट सौ तो हो जाएगा दस आंसर, ठीक है। इस तरह से आपका ये बन जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरल कीजिए। सरल करना है आपको, सात नंबर क्वेश्चन जो है आपको सरल करना है। A square plus A B plus B square, A square plus B square minus A B plus तीन है। तो यहाँ पर देखिए ए स्क्वायर ए स्क्वायर है इसमें, उसके बाद यहाँ बी स्क्वायर बी स्क्वायर है, यहाँ ए बी है और ये ए बी है। तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, ए बी और ए बी जो है आपका क्या होगा, यहाँ पे ए बी से ए बी कट गया, ए और ए मिलकर हो जाएगा दो गो ए स्क्वायर, दो गो बी स्क्वायर और प्लस बचेगा आपका तीन, इतना बच जाएगा, दो गो ए स्क्वायर दो गो बी स्क्वायर प्लस तीन, आंसर हो गया। इस तरह से आप बना सकते हैं। आपको जो है हम बता दें कि चार पांच सेट बनाए हुए हैं, पांचों सेट यदि पढ़ लेते हैं आप तो परीक्षा के पूर्ण रूप से तैयारी हो जाएगा आपका। आप जो है हमारे चैनल पर सभी सब्जेक्ट का सेट देख सकते हैं, मॉडल सेट जो है हम बनाए हुए हैं आप देख सकते हैं। गेस के अभी क्वेश्चन है आप देख सकते हैं, V V I important question भी है जो पिछले साल से पूछते आ रहा है, वो सब क्वेश्चन आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।